गुड आफ्टरनून दोस्तों, आइए पेट का एग्ज़ाम पास में है तो हम लोग थोड़ा पेट के एग्ज़ाम के सिलेबस में सबसे पहला टॉपिक है Hadappa Sabhyata. Hadappa Sabhyata, इसको शुरुआत करते हैं। दो लेक्चर तीन लेक्चर में ये ख़त्म हो जाएगा, लेकिन पहले पढ़ लिया जाए इसे। तो अगर Hadappa Sabhyata की बात करें तो हमें पढ़ना क्या क्या है इसमें, तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे Hadappa Sabhyata की भूमिका, नामकरण जैसी चीज़ें, फिर इसकी उत्पत्ति कैसे हुई है, फिर हम पढ़ेंगे कालक्रम क्या है इसके, फिर हम इसके विस्तार पढ़ेंगे, और फिर इसके स्थल कौन-कौन से इम्पोर्टेंट है वो पढ़ेंगे, सामाजिक, राजनीतिक और आर्थिक विशेषताएं पढ़ेंगे इसके, और इसके लास्ट में हम पतन पढ़ लेंगे, क्यों पतन हुआ इसका। इतना टॉपिक हम इसमें पढ़ेंगे। तो आइए भूमिका की चर्चा करते हैं। भूमिका में नामकरण के भाई सबसे पहले नामकरण कैसे इसके हुआ, तो याद रखिएगा सबसे पहले इसका नाम था, नाम है Hadappa Sabhyata. क्यों रखा गया इसका नाम Hadappa Sabhyata, आइए चर्चा करते हैं। तो Hadappa Sabhyata की क्यों रखा गया, तो सबसे पहले बात करें 1826 में चार्ल्स मैसन साहब थे, अंग्रेज थे ये चार्ल्स मैसन। इन्होंने क्या किया, सबसे पहले हड़प्पा में टीला देखा, हड़प्पा में टीले की ओर ध्यान आकर्षित किए, टीले की ओर ध्यान आकर्षित किए, टीले की ओर ध्यान आकर्षित किए। लेकिन इनकी इन बातों पर कोई गौर नहीं किया कि कुछ ये कह रहे हैं, बस ये बोले और बाद में शांत हो गए, इसलिए कुछ कर नहीं पाए। बाद में क्या हुआ, अठारह सौ तिरपन छप्पन का समय चल रहा था, कराची से लाहौर रेलवे ट्रैक बिछ रहा था। कराची टू लाहौर पूछा जाता है ये, Karachi to Lahore railway track बिछ रहा था। रेलवे ट्रैक बिछता है तो ये बगल बगल में आप लोग देखे होंगे छोटे छोटे गिट्टे जो पत्थर होते हैं वो लगे रहते हैं। तो ये जो पत्थर है, ये पत्थर कहाँ से आ रहा था, ये जो टीले थे इसी टीले को तोड़ तोड़ करके ये पत्थर आ रहे थे। और ये रेलवे लाइन बिछा कौन रहे थे, ब्रंटन बंधु पूछा जाता है, ब्रंटन बंधु बिछा रहे थे। और ये ब्रंटन बंधु कौन थे, तो एक हैं जॉन ब्रंटन, और एक हैं विलियम ब्रंटन, ब्रंटन बंधु। ये दोनों बिछा रहे थे, लेकिन इनकी ये सिर्फ रेलवे लाइन बिछाने में बिजी हुए, पत्थर कहाँ से आ रहा है उससे मतलब नहीं है, इसलिए ये भी कुछ कर नहीं पाए। और फिर कुछ समय बाद समय आया किसका, देखिएगा 1921 में, 1921 में जॉन मार्शल, ये क्या है देखिएगा, जॉन मार्शल उस समय भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग के निदेशक थे। विभाग जो कलकत्ता में है, विभाग के निदेशक थे, निदेशक थे। और इनके एक सहयोगी हुआ करते थे जिनका नाम है दयाराम साहनी, दयाराम साहनी। इन्होंने क्या किया, दयाराम साहनी ने हड़प्पा की क्या की, खोज की। यही हड़प्पा की क्या किए, हड़प्पा की खोज किए। कौन? दयाराम साहनी। इसीलिए इस सभ्यता का नाम क्या रखा गया, हड़प्पा सभ्यता रखा गया। नामकरण किया, नाम क्या रखा गया, दयाराम साहनी ने हड़प्पा सभ्यता की, माने हड़प्पा सभ्यता में पहला स्थान जो खोजा गया था वो हड़प्पा था, इसलिए इस सभ्यता को हम हड़प्पा सभ्यता कहते हैं। तो पू-, कोई पूछे कि हड़प्पा सभ्यता क्यों कहते हैं, तो भाई पहला स्थान ही हड़प्पा खोजा गया था। आप लोग देखे होंगे जैसे गांव देहात की कोई औरत कहीं से आती है, जैसे उसका शादी पर उसका गांव, उसका जन्म किसी गांव में हुआ है, मान लीजिए उस गांव का नाम कुछ और है, जैसे खलीलाबाद है, और तो खलीलाबाद से जब किसी ने शादी करके आती है तो उसको खलबदैया खलबदैया कहते हैं। सेम वही चीज़ यहाँ पे है। और बात करेंगे आगे चल करके, दूसरा नाम इसकी चर्चा करें, सरस्वती सभ्यता। हड़प्पा सभ्यता क्या हुआ बता दिए। दूसरी बात करते हैं सरस्वती सभ्यता। इसका नाम सरस्वती सभ्यता कैसे रखा गया, आप देखिएगा एक नदी ये है जिसका नाम है गंगा, और एक नदी ऐसे बही जिसका नाम है सिंधु, और एक नदी ये विलुप्त हो गई है जिसका नाम था पहले सरस्वती। आज लोग कहते हैं कि घग्गर जो नदी है राजस्थान में वही सरस्वती है, लेकिन ये विलुप्त हो गई है। इस सरस्वती नदी के किनारे 1100 स्थल मिले हैं। इस नदी के किनारे 1100 स्थल मिले हैं हड़प्पा के, इसलिए इस सभ्यता का क्या नाम रखा गया, सरस्वती, सरस्वती सभ्यता रखा गया।
बात समझ में आया सरस्वती सभ्यता क्यों रखा गया? एक एक चीज़ का रीजन जानेंगे तभी इतिहास समझ में आएगा। अभी कहीं कि रटके चले जाएं तो नहीं, इतिहास समझ से परे हो जाएगा फिर। जैसे यहाँ पे हमने जाना हड़प्पा सभ्यता क्यों नाम पड़ा, यहाँ पे जाना सरस्वती सभ्यता क्यों पड़ा, क्योंकि ग्यारह सौ स्थल यहीं से मिले हैं। टोटल पंद्रह सौ पंद्रह सौ स्थल हैं लगभग, उसमें से ग्यारह सौ यहीं मिले हैं, इसलिए सरस्वती सभ्यता का आना उचित होगा। आइए आगे बात करते हैं। प्रथम नगरीय सभ्यता क्यों कहा गया इसे? इसका एक नाम और है, प्रथम नगरीय सभ्यता। इसे प्रथम नगरीय सभ्यता भी कहा जाता है। देखिएगा, कोई भी कोई भी शहर एक अचानक से नहीं बना होगा, पहले ये थोड़े थोड़े गांव से धीरे धीरे ऊपर बढ़ा होगा। लेकिन ये प्रथम नगरीय सभ्यता या प्रथम नगरीय क्रांति सभ्यता, क्रांति शब्द है माने अचानक से इसमें परिवर्तन हुआ है, अचानक से ये नगर बन गया है, नगर बन गया। आप लोग देखेंगे नगर में, शहरों में क्या होता है, ये अगर सड़क जा रही है तो यहाँ पे सारे के सारे दुकान होंगे, घर होंगे, ऐसे ये चीज़ें होती हैं सड़क के किनारे किनारे। और गांव में देखे होंगे कहीं फलाने घर इधर है, फलाने घर इधर है, फलाने का मुहारा इधर है, तो फलाने बाग मुहारा इधर करे परी, क्यों फलाने बाग मुहारा इधर करे परी। तो ये आप लोग देखे होंगे गांव में निकलना मुश्किल हो जाता है। और शहर में क्या है, एक तरफ से जाते जाओ बस सब घर रास्ते मिलते जाएंगे। तो प्रथम नगरीय सभ्यता ही रहा। सभी के सभी के दरवाजे तो थे वो सड़कों की तरफ खुलते थे, गलियों में खुलते थे। अपने यहाँ गांव में क्या होता है, कहीं भी खोल दिया जाए। तो ये प्रथम नगरीय सभ्यता क्यों कहा गया? क्योंकि पहली बार नगर का विकास हुआ था। आगे बात करेंगे इसका और क्या नाम है, कांस्य युगीन सभ्यता। क्यों इसे कांस्य युगीन सभ्यता कहा गया? क्योंकि यहाँ पे जितने भी ज़्यादातर औजार प्राप्त हुए हैं वो कांसा के प्राप्त हुए। और कांसा बनता कैसे है? तांबा और टिन अगर मिला दिया जाए तो कांसा बनता है। तो ज़्यादातर औजार किसके प्राप्त हुए? तांबा और टिन के, इसलिए इसे क्या कहा गया, कांस्य युगीन सभ्यता कहा गया। तो ये रहा इसके नामकरण की चर्चा। और बात करें इसकी उत्पत्ति कैसे हुई है, बहुत सारे लोगों का अलग अलग मत है कि कोई कहीं से आया था, कोई कहीं से आया था। तो इसके जो मत हैं, तीन मत हैं इसके, इसकी उत्पत्ति के तीन मत हैं, तीन मत हैं। तो सबसे पहले मत की बात करें, मेसोपोटामिया सभ्यता। लोग कहते हैं कि ये लोग मेसोपोटामिया सभ्यता से आए और आकर के यहाँ पे बस गए। मेसोपोटामिया या इसी को कहा जाता है सुमेरियन सभ्यता, इसी को सुमेरियन सभ्यता भी कहा जाता है। दूसरी है ईरानी, सभ्यता या बलूचिस्तानी सभ्यता। तीसरी है सोथी संस्कृति से, सोथी संस्कृति से आए। ठीक है, तो मेसोपोटामिया सभ्यता, ईरानी सभ्यता, अगर ये दोनों सभ्यता मिला दिया जाए, ये दोनों सभ्यता मिला दिया जाए तो ये कहा जाता है देसी मत। ये अपने यहाँ के जो इतिहासकार हैं वो लोग कहते हैं, और ये जो है विदेशी मत है। विदेशी लोग ये मानते हैं कि सिंधु घाटी के लोग यहाँ से आए थे, मेसोपोटामिया से। कौन कौन से लोग कहते हैं कि सिंधु घाटी सभ्यता के लोग मेसोपोटामिया से आए थे, नाम पूछा जाता है। जैसे तो गार्डन चाइल्ड, ये नाम इम्पोर्टेंट है, अभी एनटीपीसी में आ चुका है Gordon Childe, DD Kosambi, Kosambi, Wheeler साहब ने भी कहा है, क्रेमर साहब ने भी कहा है। ये चार नाम याद रखिएगा। इन्होंने कहा है कि जैसी संस्कृता मेसोपोट जैसी संस्कृति, जैसे घर मेसोपोटामिया में थे, वही सेम चीज़ यहाँ मिल रहे हैं, तो इसीलिए उन्होंने ऐसा कह दिया। ईरानी सभ्यता से लोगों ने कहा, कहा ईरान के लोगों ने कहा जैसे चबूतरा ईरान में बने होते थे वैसे आज मेसोपोटामिया ऐसे सिंधु घाटी सभ्यता में है, इसलिए इन्होंने ऐसा कह दिए। कौन कौन लोग थे? फेयर सर्विस, फेयर सर्विस महोदय ने ऐसा कहा है। और एक नाम और है रोमाली थापर। ये दो लोगों ने कहा जैसे चबूतरे जैसे घर, कुछ चीज़ें बिल्कुल मैच करते हैं ईरान से, वही इसलिए कहे। सोथी संस्कृति की बात करें, सोथी संस्कृति कहाँ पाई जाती है तो याद रखिएगा राजस्थान में विकसित हुई है सोथी संस्कृति। खोज किसने किया इस संस्कृति की तो याद रखिएगा अमलानंद घोष, इंपॉर्टेंट है, पूछा गया है। अमलानंद घोष ने इस संस्कृति की क्या की है, खोज की है। और एक और बात करें तो इनमें डीपी अग्रवाल साहब भी ये मानते हैं कि जो आपका हड़प्पा सभ्यता है ये सोथी संस्कृति विकसित हुई है। ये कैसे हुआ? जितने भी मृदभांड, मृदभांड का मतलब मिट्टी के बर्तन जितने भी मिले हैं वो सभी सोथी संस्कृति राजस्थान में जैसे मिट्टी के बर्तन थे वैसे हड़प्पा सभ्यता में मिट्टी के बर्तन मिले हैं टोटल के टोटल, इसीलिए इन्होंने कहा कि सोथी संस्कृति से विकसित हुए हैं। तो रीजन जानना जरूरी है, तभी जाके इतिहास समझ में आएगा। आइए और आगे बात करते हैं। आगे बात करेंगे कालक्रम की। कालक्रम की बात करते हैं तो ये रहा इनके मत, कौन कहाँ से आए थे। अगर बात करें कालक्रम की तो कालक्रम के बात में बात करें तो कालक्रम जो है सही, सही कालक्रम नहीं पता है, सही कालक्रम ज्ञात नहीं है।
ज्ञात नहीं। क्यों ज्ञात नहीं है, ये भी रीजन जानिए। क्योंकि इन समय जो लिपि थी, लिपि जो, जो भी कुछ साक्ष्य मिला है वो लिपि पढ़ी नहीं जा सकी है, लिपि पढ़ी ना जा सकी। अगर पढ़ी जा सकी होती तो क्या लिखा गया सब पता चलता, लेकिन लिपि पढ़ी ना जा सकी। पहला कारण तो ये था। दूसरा कारण था लंबवत उत्खनन में समस्या। लंबवत उत्खनन में समस्या, कहोगे ये क्या है प्रॉब्लम? लंबवत उत्खनन में समस्या का मतलब जैसे ये, जैसे हमने खुदाई किया तो ये नगर मिला, नगर के बाद अगर कुछ और मिलता तो ठीक था, लेकिन तुरंत पानी मिल गया और पानी के, पानी में खुदाई कैसे कोई कर सकता है? नीचे का पता कुछ दबा हो मिले, लेकिन बीच में ही पानी मिल गया तो पानी में खुदाई करना आसान नहीं था। इसे लंबवत उत्खनन में समस्या है। और हम क्षैतिज खनन क्यों नहीं कर सकते? क्षैतिज खनन ज़्यादा दूर क्यों नहीं कर सकते? क्योंकि पूरा एक गांव बसे हैं और अगर हम ये मुर्दे हैं, मुर्दे को खोज क-, देखने के लिए, ज्ञात करने के लिए हम जिंदा को बर्बाद नहीं कर सकते, इसीलिए क्षैतिज नहीं कर पा रहे हैं। लंबवत में डायरेक्ट पानी मिल जा रहा है, इसलिए ज़्यादा खनन नहीं हो पाया। तो अगर ज़्यादा खनन हो पाता तो हम कार्बन डेटिंग की वजह से पता कर सकते थे, लेकिन जो भी कुछ मिला है उससे हम कुछ निख-, निष्कर्ष निकाले हैं। क्या निकाले हैं वो देखिएगा। कुछ लोगों का मत है, जैसे पहले बात करें रेडियो कार्बन विधि से, रेडियो कार्बन विधि कितना समय सीमा मानती है? रेडियो कार्बन विधि क्या कहती है कि समय सीमा जो है 3500 बीसी ईसा पूर्व से लेकर के 1300 ईसा पूर्व तक इनकी समय सीमा थी, याद रखिएगा। ये प्रमाणिक ही है क्योंकि ये वैज्ञानिक तरीका है, ये प्रमाणिक है, वास्तविकता सत्य माना जाता है, एग्जाम में आएगा तो ये करके आना है। अगर नाम देखे पूछे फलाने के अनुसार बताइए तो याद रखिएगा नाम है मार्टिमर व्हीलर। मार्टिमर व्हीलर ने क्या कहा? कहा कि ये 2500 बीसी से लेकर के 1500 बीसी तक थे। अगर पूछे नहीं डीपी अग्रवाल के अनुसार पूछ ले तो भी घबराना नहीं है। डीपी अग्रवाल ने क्या कहा, 2350 से लेकर के 1750 बीसी तक डीपी अग्रवाल ने बताया है। अगर जॉन मार्शल के अनुसार पूछ ले, जॉन मार्शल के अनुसार 3250 से 2750 बीसी तक बताए हैं, तो याद रखिएगा ये। लेकिन सबसे प्रमाणिक इसमें रेडियो कार्बन विधि है, 3500 बीसी से 1300 बीसी तक, ये आप इम्पोर्टेंट है, याद रखिएगा 1300 बीसी तक, ठीक है। तो क्यों प्रॉब्लम हुई ये बता दिए, कौन सा इम्पोर्टेंट ये बता दिए। आइए कुछ आगे बात करते हैं इसकी विस्तार की तरफ। इसके विस्तार क्या-क्या है आइए चर्चा कर लेते हैं। विस्तार, विस्तार कैसे कैसे हैं देखिएगा, कहाँ तक इसके विस्तार हैं। तो अगर हम बात करें आज़ादी के पहले तक कितने स्थान खोजे गए, आज़ादी के पूर्व तक कितने स्थान थे, अब आज कितने स्थान हैं, तो आज लगभग 1400 प्लस स्थान हैं और आज़ादी के पूर्व मात्र 40 स्थल खोजे गए थे। ठीक है, अगर पूछा जाए कहाँ पे आज इसके कितने स्थान मिलते हैं, तो याद रखिएगा अफगानिस्तान में मिलते हैं इस हड़प्पा सभ्यता के साक्ष्य, अफगानिस्तान, पाकिस्तान में मिलते हैं और अपने भारत में मिलते हैं। अफगानिस्तान में मात्र दो स्थान हैं। पहले स्थान का नाम आपको पता होना चाहिए, मुंडी गाक। मुंडी गाक ये सबसे उत्तरतम स्थान है, सबसे उत्तरतम स्थान है। मोस्ट इंपॉर्टेंट लाइन याद रखिएगा, इससे उत्तर में नहीं है। दूसरा स्थान बात करें सोर्तगोई, सोर्तगोई मात्र दो स्थान मिले हैं। पाकिस्तान में 475 स्थान मिले हैं, बाकी भारत में मिले हैं 900 प्लस स्थान। ये आप याद रखिएगा, 900 प्लस स्थान भारत में मिले हैं, बाकी यहाँ मिले पाकिस्तान में 400। और भारत में सब सर्वाधिक कहाँ मिले हैं? भारत में पूछे सर्वाधिक स्थान किस राज्य में मिले हैं, तो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन गुजरात में, गुजरात में मिले हैं। आइए बात करते हैं इसका क्षेत्रफल कितना है। अगर आपसे पूछे तो पहले क्षेत्रफल 12 लाख था, पहले जब क्षेत्रफल था 12 लाख था लगभग, लेकिन आज है 17 लाख वर्ग किलोमीटर में फैला है। ठीक है, तो और बात करते हैं, आइए इसका आकार कैसे है। तो ये इसके आकार की बात करें तो ज़्यादातर नॉर्मली ये त्रिभुजाकार है। ये इसका जो ये वाला स्थान है देखिएगा, ये जो स्थान है इसका, ये आपका मेरठ में है, मेरठ आलमगीरपुर, आलमगीरपुर, मेरठ में आलमगीरपुर में है। ये कैसा स्थान अगर आपसे पूछे तो याद रखिएगा ये उत्तर प्रदेश में है। किस नदी के किनारे है, इम्पोर्टेंट है, हिंडन नदी के किनारे है। हिंडन किसकी सहायक नदी है, यमुना की सहायक है। इम्पोर्टेंट हो गया ये बातें याद रखिएगा, यमुना की सहायक है। और बात करें ये कैसा स्थान है आलमगीरपुर, तो याद रखिएगा ये पूर्व, पूर्वोत्तम स्थान है, पूर्वी स्थान है, सबसे पूर्व में यही है, इससे पूर्व में नहीं है। आगे बात करें ये सबसे आपका क्या है, आपका दक्षिणतम स्थान है, दक्षिणतम स्थान है, इम्पोर्टेंट है याद रखिए। कौन सा, जिसका नाम है दैमाबाद। दक्षिणतम स्थान कौन सा है, दैमाबाद है।
दैमाबाद। और अब बात करें किस नदी के किनारे है, कहाँ पे है, महाराष्ट्र में है, ये महाराष्ट्र में है। नदी का नाम पूछ ले आपसे तो प्रवरा नदी है, प्रवरा नदी किनारे है। और बात करें प्रवरा किसकी सहायक नदी है, ये भी पूछा गया है, गोदावरी की सहायक नदी है, गोदावरी की सहायक नदी है प्रवरा नदी। तो ये रहा आपके सबसे पूर्वी स्थान बता दिए मेरठ, आलमगीरपुर में, या आलमगीरपुर मेरठ। अगर सबसे दक्षिणतम पूछे दैमाबाद महाराष्ट्र में। अगर आपसे कभी भी आपसे ये पूछे कि ज़रा बताइए सबसे पश्चिमोत्तर स्थान कौन है, सबसे पश्चिम में कौन सा स्थान है, तो याद रखिएगा सुतकांगेडोर, सुतकांगेडोर है, सुतकांगेडोर है सबसे पश्चिमतम स्थान है। और ये कहाँ पे है तो याद रखिएगा बलूचिस्तान पाकिस्तान में है, बलूचिस्तान पाकिस्तान में है। ये लाइन इंपॉर्टेंट है। अगर आपसे और बारे में इससे पूछे किस नदी के किनारे है तो दास्क नदी के किनारे है, ये भी इंपॉर्टेंट याद रखिएगा। अगर पूछे ये तो पाक, ये देखिएगा, अगर पूछे कि भारत में इसका सबसे उत्तरतम बिंदु कौन सा है तो याद रखिएगा उत्तरतम भारत में, अगर वो ऐसे पूछे विश्व में तो उत्तरतम आपको बता चुके हैं, भारत में उत्तरतम पूछे तो याद रखिएगा जिसका नाम है मांडा। मांडा ये कहाँ पे है? जम्मू कश्मीर में। नदी का नाम है चिनाब नदी के किनारे, चिनाब नदी के किनारे ये है, याद रखिएगा। तो बात हो गई इसके विस्तार की। आइए कुछ चर्चा और इसके बारे में हम करते हैं। इसके स्थल की चर्चा करेंगे, इसके स्थल की चर्चा हम अगले टर्न पे करते हैं। आज के लिए इतना इसमें रहने देते हैं। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। तब तक के लिए धन्यवाद। कल मिलते हैं इसके अगले पार्ट की तरफ। Thank you.